सूरत जिसे कभी एक छोटा सा गांव माना जाता था, आज गुजरात के आठ महानगर पालिकाओं में से एक है। भारत के प्रमुख औद्योगिक शहरों में से एक है। हीरा और कपड़ा उद्योग में इसकी विशेष पहचान है। इस वीडियो में सूरत की इस अद्वितीय यात्रा को हम भौगोलिक, सांस्कृतिक और औद्योगिक दृष्टि से देखने की कोशिश करेंगे। सूरत गुजरात राज्य के दक्षिण यानी साउथ हिस्से में बसा हुआ एक शहर है, जो तापी नदी के किनारे पर आबाद है। इसकी जलवायु उष्णकटिबंधीय यानी ट्रॉपिकल है, जिसकी वजह से यहाँ पर सर्दी, गर्मी और मानसून तीनों मौसम रहते हैं। गर्मियों में यहाँ का तापमान 40 डिग्री तक पहुँच जाता है, वहीं सर्दियों में यहाँ का तापमान 15 डिग्री तक कम भी हो जाता है। तापी नदी को सूरत की जीवन रेखा कहते हैं। ये नदी खेतों को सिंचाई के लिए पानी देती है, वहीं पूरे शहर के लिए पानी का प्रमुख स्रोत भी है। तापी नदी के किनारे बसे इस शहर ने हमेशा प्राकृतिक संसाधनों का सम्मान किया है। सूरत का इतिहास बहुत पुराना है। इसे पहले सूरीपत्तन कहा जाता था। सोलहवीं सदी में यह एक प्रमुख बंदरगाह शहर बन गया। यहाँ से मसाले, कपड़े और अन्य वस्तुएं दूसरे देशों में भेजी जाती थी। मुगल काल में सूरत एक प्रमुख व्यापारी मथक बन गया। अकबर के शासन काल में ये व्यापार के लिए प्रमुख बंदरगाह बना। यहाँ की संपन्नता ने कई विदेशी व्यापारियों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित किया। सत्तरवीं और अठारहवीं शताब्दी में ब्रिटिश और डच व्यापारियों ने सूरत में अपने व्यापारी मथक स्थापित किए। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में ही बनाई थी और फिर आगे चलकर सूरत को ही अपने नेटवर्क का खास हिस्सा बनाया। बीसवीं सदी की शुरुआत में सूरत ने हीरा कटाई और पॉलिशिंग के उद्योग में अपना कदम रखा। यहाँ के कुशल कारीगरों ने इस उद्योग को आसमान की ऊंचाइयों तक पहुंचाया। आज सूरत दुनिया के 90 परसेंट हीरो की कटाई और पॉलिशिंग का काम करता है। हीरा कटाई और पॉलिशिंग में तकनीक का बहुत काम है। यहाँ कटाई के लिए लेजर और कंप्यूटर का उपयोग होता है, जिससे हीरो की कटाई अधिक सटीक और सुंदर बनती है। यह स्टूडेंट्स के लिए प्रेरणा का स्रोत है कि तकनीक का सही इस्तेमाल किस तरह से आपके जीवन को बदल सकता है। सूरत का कपड़ा उद्योग बहुत पुराना है। यहाँ के कपड़े विशेष रूप से सूरत की साड़ियाँ पूरी दुनिया में मशहूर है। यहाँ के कारखाने और कपड़ा मिलों ने सूरत को सिल्क सिटी का खिताब दिलाया है। कपड़ा उद्योग में भी साइंस का विशेष योगदान है। कपड़ा बनाने की प्रक्रिया में विभिन्न रसायनों का उपयोग किया जाता है, जो कपड़ों को सुंदर और मजबूत बनाते हैं। यह छात्रों के लिए एक उदाहरण है कि विज्ञान हमारे जीवन को बेहतर और बेहतर बना सकता है। सूरत की संस्कृति में विविधता और समृद्धता का समावेश है। यहाँ के लोग विविध त्योहारों और उत्सवों को बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं। नवरात्रि, दिवाली, गणेश चतुर्थी और उत्तरायण प्रमुख त्यौहार हैं। सूरत अपने विविध और स्वादिष्ट खान पान के लिए भी मशहूर है। यहाँ के स्थानीय व्यंजन जैसे लोचा, ईदड़ा, पातुड़ी, आलू पूरी, खाउसा, घारी बहुत लोकप्रिय है। यह ये बताता है कि किस तरह से विविध खान पान और संस्कृति किसी खास जगह की पहचान बना सकते हैं। सूरत में कई ऐतिहासिक इमारतें और स्मारकें हैं जो इसके समृद्ध विरासत को दर्शाती है। इसमें से सूरत केसल मंदिर, दक्षिणेश्वर मंदिर, हजीरा मस्जिद प्रमुख है। इन इमारतों में विज्ञान और कला का अद्वितीय संगम देखने को मिलता है। सूरती लोग घूमने के बहुत शौकीन होते हैं और सूरत में घूमने लायक स्थलों में Dumas Beach, Ubrad beach, Sevali beach, Surat का किला, लेक व्यू गार्डन, गोपी तालाब आदि मशहूर हैं। 2023 में सूरत को भारत का दूसरा सबसे ज़्यादा स्वच्छ शहर माना गया था, जो हम सूरत वासियों के लिए गौरव की बात है। सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे स्वतंत्रता सेनानी भी सूरत में पैदा हुए, जिन्हें हम लौह पुरुष के तौर पर आज पहचानते हैं। दोस्तों, ये थी सूरत के बारे में कुछ प्रमुख बातें, कुछ रोचक जानकारियाँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो और नॉलेज देने वाला लगा हो, तो आप हमारी हौसला अफजाई कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इसे शेयर करके दूसरों की नॉलेज को भी इम्प्रूव कर सकते हैं।